Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo T2 Pro Android mobile phone में आपके मोबाइल फ़ोन का अगर internet nahin chal raha hai तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको जो है ना इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने है ना फ़ोन का एक बार internet का रिचार्ज आपको चेक करना है, कहीं वो खत्म तो नहीं हो गया है। देखिए कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन का internet का रिचार्ज खत्म हो जाता है, जिसकी वजह से internet काम नहीं करता है। ठीक है, आपको सबसे पहले ये कंफर्मेशन कर लेनी है। अब देखिए और भी सॉल्यूशन आपको बताता हूं। आपको जो है ना सबसे पहले तो आपको जो है अपने फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट करना है। ठीक है, देखिए कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है कभी कभार ये प्रॉपरली ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसकी वजह से हमारे फ़ोन में internet की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको अपने फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको अपने फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको है ना सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम पे आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। तो ये जो तीन सेटिंग आप देख रहे हैं, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग आपकी फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग में पहले से इंक्लूडिंग रहती है। ठीक है, आपको इसे नीचे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे अपने फ़ोन का स्क्रीन लॉक एंटर करना है। इसके बाद आपको इसे राइट क्लिक करना है। आपको नेक्स्ट पेज में सबसे ऊपर देखिए लिखा हुआ मिलता है रीसेट ऑल नेटवर्क सेटिंग, तो आपको नीचे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा network setting have been reset. इस तरीके से आप मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो आपके फोन की internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, हमारा फ़ोन जो है हैंग करता है, ठीक है, मोबाइल फ़ोन में internet की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है रीस्टार्ट करने से। अब इसके बाद आपको अगला प्रोसेस ये करना है, आपको अपने फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है। एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको जो है ना सबसे ऊपर की साइड ये नेटवर्क एंड internet पर टैप करना है। इसके अंदर आपको SIM card and mobile network पर टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको अपनी सिम सेलेक्ट करनी है। अब इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन टैप करना है। इसका अगला पेज एपीएन का ओपन होगा। इसमें आपको सबसे ऊपर ये थ्री डॉट पे टैप करना है। एक छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। तो आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग, तो आप एपीएन सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो आपके फोन की internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है तो हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट ना होने के कारण हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में भी कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का internet चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम अपडेट का, इसे आपको टैप करना है। तो आपको सिस्टम अपडेट के इस वाले पेज में कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा।
और आपके फ़ोन की internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट करना है, ठीक है। देखिए आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते कोई भी, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें आपको सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे erase all data factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है, जिससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है ना, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए सारे प्रोसेस आप यूज़ करिए तो आपके फ़ोन की internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।